पोथी पड़ी पड़ी चलगुआ, पंदिन भरा न कोण पोथी पड़ी पड़ी चलगुआ, पंदिन भरा न कोण धाया करते मकार, पड़े सो पंदिन हो एक बीरा, पड़े सो पंदिन हो बड़े बड़े किताबे पड़कर, संसार में कितने लोग मुच्चु की बार पोहच कर, लेकिन सभी विद्वान न बन तुके कोभी मांतर है कि यह दि कोई प्रेश और प्यार से केवल ढाय अक्षरी अच्छी तरह पड़े अर्थार प्यार का वास्तवे गुरु पहचाद ले तो वही सच्छा ज्यानी होगा गुरु गोवित दो खड़े काते लागो पार गुरु गोवित दो खड़े काते लागो पार गुरु और भुरुगा तोनों एकी साथ कड़े है पहले किस्ता जर्ण परश करें कभीजाजी केहते है पहले गुरु को प्रणाम करूगा क्यूंकि उन्होंने ही गोवित तक पोचने का मान्द बताया है माला फेरत शुद भया फेरन मन का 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 फेरन कोई व्यक्ति लंगने समय तब हाथ में लेकर मोति की माला तो घुमाता है पर उसके मन के भाव नहीं बदलते उसकी मन की हर चल शांत नहीं होता एसी व्यक्ति को अपी तर्फा देते हैं कि हाथ की माला को फेर ना छोड़ पर मन की मोतियों को बदलो या फेर ना प्रारंग करतो जब मैं था तब हरी नहीं अब हरी है मैं नहीं जब मैं था तब हर नहीं और बहरी है मैं नहीं समझ यारा पेंद गया हो दीपक देखा माही कदिया दीपक देखा माही मैं अपने अहंकार में नूबा था तो तब प्रभू को न देख पाता था लेकिज जब गुुझने जुन का दीपक मेरे पीतन प्रकाशिब किया तो अहंकार का सब अन्धुखकार मिठ पया ज्यान के जोटी ते अहुंकार दाता रहा और ज्यान के आलोग सिस्प प्रभु को पारा जातिन पूछो साधु की पूछे जी जिये ग्यान मौल करो तरवार कार पड़ा रहने दो प्यार दिक भी आद पड़ा रहने दो जातिन पूछकर उसका ज्यान के समचना चाहिए तरवार का मुल्य होता है ना कि उसका ज्यान का उसे ज्रप्ने वाला खोलता जान्यवा